Hello friends, this is Dr. Sachin Goswami and I welcome you on our YouTube classes Goswami classes. दोस्तों आज जो मैं आपको पोएम पढ़ाने वाला हूँ ये है the second coming. Second coming poem by W B Yeats, जिनका पूरा नाम है विलियम बटलर यीट्स। दोस्तों विलियम बटलर यीट्स की ये जो पोएम थी the second coming, ये 1919 में लिखी गई थी। 1919 में इसको लिखा गया था और 1920 में ये पब्लिश हुई थी। कब लिखी गई थी? 1919 में ये लिखी गई थी और 1920 में ये पोएम पब्लिश हुई थी। एक लिरिकल पोएम है ये दोस्तों the second coming, और ये पोएम जो है एक ऐसी पोएम है जो एक मैसेज छोड़ती है। और मैसेज कैसा, एक जैसे रिफॉर्मेशन हुआ था ना रेनेसा के बाद में, जिसमें क्रिश्चियन हमने रिफॉर्मेशन की बात की थी, जिसमें रिलीजियस रिफॉर्मेशन की बात की गई थी, उसी तरह से ये जो पोएम है ये एक आइडियल पोएम है जो कि क्रिश्चियनिटी के बारे में है। और ये इसके बारे में भी है कि हम लोग जो हैं वो मेटलिस्टिक परस्यूट्स के पीछे ज़्यादा भाग रहे हैं, भौतिकवाद की ज़िंदगी की तरफ ज़्यादा बढ़ रहे हैं। और जब हम भौतिकवाद की ज़िंदगी की तरफ ज़्यादा बढ़ेंगे तो क्या होगा, एक दिन विनाश होगा। और विनाश में क्या होगा, भगवान का अवतार होगा। और जब भगवान इस पृथ्वी पर आएंगे तो जितने भी पापी हैं, जितने भी बुरे लोग हैं, उन सभी का अंत होना निश्चित है, उसको दर्शाती है। और हम लोग जैसे कि आप जानते हैं कि केवल किस चीज़ में व्यस्त रहते हैं, गेटिंग एंड स्पेंडिंग में। जैसे कि विलियम वर्ड्सवर्थ जो कि रोमांटिक एज के एक फेमस पोएट हुए हैं, उन्होंने भी अपनी poem the world is too much with us में कहा है, the world is too much with us, getting and spending we lay waste our powers, कि हम संसार में, सांसारिक कार्यों में ज़्यादा व्यस्त रहते हैं और हम अपना जो समय बर्बाद करते हैं, व्यर्थ करते हैं, वो किस चीज़ में करते हैं, गेटिंग एंड स्पेंडिंग, चीज़ों को प्राप्त करने में और खर्च करने में हम अपना समय व्यर्थ कर देते हैं। तो कहने का मतलब हमारा जो एक इम्पोर्टेंट टाइम है वो हम केवल भौतिकवाद वाली ज़िंदगी के पीछे जो है उसको नष्ट कर देते हैं, भौतिकवाद वाली ज़िंदगी में हम उसको ख़राब कर देते हैं अपने टाइम को। तो दोस्तों ये जो पोएम the second coming है, इसके टाइटल को भी आप समझिए कि इसका टाइटल किस चीज़ को दर्शाता है। सबसे पहले the second coming, the second coming जो ये पोएम है इसका मतलब है the next incarnation of God, भगवान का आने वाला अवतार, भगवान का अगला अवतार। जो भगवान का अवतार है, इनकारनेशन है, उसके लिए इसको रिप्रेजेंट किया गया the second coming. क्योंकि जैसा कि मैंने अभी आपको क्लियर किया कि जब जब बुराइयां बढ़ेंगी, और हम जो है करप्ट हो जाएंगे तो ज़्यादा हम अपने आप को भौतिकवाद की तरफ ढाल लेंगे और भौतिकवाद ही नहीं बुराइयों से हम अपने आप को भर लेंगे, तो जब हमारी बुराई का घड़ा भर जाएगा तो भगवान का आना निश्चित है। और जो भगवान का जो रूप होगा, जिस रूप में भगवान को दर्शाया गया है कि इस रूप में भगवान आएंगे, गॉड आएंगे, कौन? जीसस क्राइस्ट। जीसस क्राइस्ट का जन्म होगा और किस रूप में होगा दोस्तों, आप थंबनेल पर देख भी रहे होंगे। मैंने एक इमेज यहां पर लगाई हुई है। आप सोच रहे होंगे कि सर ने पता नहीं ये कैसी थंबनेल पर इमेज लगाई हुई है, इसमें बॉडी तो लॉयन की है लेकिन जो हेड है वो जीसस क्राइस्ट का है। वास्तव में यही आइडियोलॉजी है दोस्तों। इसी कॉन्सेप्शन पर, इसी इमेजिनेशन पर ये जो पोएम है the second coming, ये आधारित है। और इसमें बताया गया है कि जो गॉड का अवतार होगा वो इस प्रकार का होगा कि जिसमें भगवान का जो शरीर होगा वो तो शेर का होगा, जीसस का, और जो उनका चेहरा होगा, फेस होगा, वो किसका होगा? इंसान का होगा। हेड जो है वो मैन का होगा। इस रूप में एक भयानक अवतार में जो गॉड आने हैं और जितने भी बुरे लोग हैं उनका वो विनाश बिल्कुल निश्चित है। दोस्तों ये हमें कहीं ना कहीं अगर जो हम हिंदू आइडियोलॉजी की बात करें, हमारे हिंदू कल्चर की बात करें, तो उसकी तरफ भी लेकर जाती है हमें हिंदू मैथोलॉजी की तरफ, जहां पर हमें विष्णु का एक नरसिंह अवतार हमें देखने को मिलता है, जिसमें उनका से जो आपने देखा होगा पूरा जो सिर था वो किसका था? वो शेर का था। लेकिन यहां पर उल्टा है, यहां पर आदमी का सिर है और जो शेर की बॉडी है इस तरह से दर्शाया गया है। और बिल्कुल वही चीज, और हर फिलॉसफी, हर कल्चर यही बताता है कि जब पाप बढ़ जाता है तो भगवान का आना निश्चित है। और जैसे कि आपने देखा भी होगा और पढ़ा होगा आपने गीता में, जब अर्जुन को श्री कृष्ण उपदेश दे रहे थे तो उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा था, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानि भवति भारते अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे संभवामि युगे युगे। दोस्तों ये बात कही थी उन्होंने श्री कृष्ण ने और अर्जुन से कहा था। और वहां पर कारण क्या था? कारण आप जानते ही हैं, क्योंकि उनके सामने उनके बड़े थे, अर्जुन के बड़े, उनके सगे संबंधी थे, तो उनसे लड़ने को जब अर्जुन ने मना कर दिया था तब उस समय वो ज्ञान उन्होंने श्री कृष्ण ने अर्जुन को दिया था। और उन्होंने उनसे साफ-साफ ये कहा था कि जब जब इस पृथ्वी पर धर्म की हानि होती है, और विनाश का कार्य होता है और अधर्म आगे की तरफ बढ़ता चला जाता है, तब तक मैं इस पृथ्वी पर आता हूं, मैं अपना अवतार धारण करता हूं और जो विना जो पापी लोग होते हैं उनका विनाश मैं करता हूं। और किस वजह से भगवान का अवतार होता है? जो पापियों का पाप नष्ट करने के लिए और धर्म की स्थापना करने के लिए भगवान जो है वो पृथ्वी पर बार-बार अवतार लेते हैं। तो जब भी पाप का घड़ा बड़े भर, भरेगा तो भगवान का अवतार होगा। आपने सुना भी होगा कि अगर जो हम हिंदू रिलीजन की बात करें तो वहां पर कलयुग में कृष्ण का जो विष्णु है उनका कल्कि अवतार निश्चित है कि कल्कि अवतार के रूप में वो आएंगे। हो सकता है आ भी गए हों, हो सकता है आने वाले कल में आ जाएं, लेकिन ये निश्चित है कि जल्द ही ये जो SECOND COMING है ना, यानी कि जो एक इनकारनेशन ऑफ गॉड है वो निश्चित है। हर धर्म ये कहता है। अब हम देखो इसमें कंफ्लिक्ट में नहीं जाएंगे कि कौन आएगा, जीसस आएंगे या फिर कल्कि अवतार होगा या क्या होगा। ये निश्चित है कि एक दिन तबाही का दिन होगा, उस दिन तबाही आनी है, बिल्कुल कंफर्म है। किसी भी रिलीजन को आप उठाकर देख लीजिए, हर रिलीजन में कहा गया है। लेकिन हम तो नहीं मानते ना, हम तो फिर भी पाप की तरफ बढ़ते चले जाते हैं, करप्शन की तरफ बढ़ते चले जाते हैं और बुरी आदतों का शिकार हम बनते जा रहे हैं और उसमें हम खुशी ढूंढ रहे हैं बुरी चीजों में। दोस्तों यही एक मैसेज यहां पर जो है W.B YEATS यानी कि विलियम बटलर यीट्स ने दिया है इस पोएम the SECOND COMING में। तो आइए स्टार्ट करते हैं पोएम को, देर ना करते हुए पोएम की स्टार्टिंग करते हैं। Turning and turning in the widening gyre. दोस्तों टर्निंग एंड टर्निंग यानी कि गोल गोल घूमते हुए, गोल गोल घूमते हुए, वाइडनिंग गायर एक सर्कुलर में, एक क्रम में गोल गोल घूमते हुए, the falcon can not hear the falconer. The falcon यानी कि एक जो बाज होता है, एक आपने देखो जिसको हम बोलते हैं शिकारी चिड़िया, एक बाज, वो क्या करता है, वो falcon can not hear the falconer, वो अपने शिकार की आवाज को नहीं पता लगा पाता है। अब इसको हम डेप्थ में जाएं तो ये वही हकीकत है, ह्यूमन बीइंग से हम इसको जोड़ देते हैं। दोस्तों जो मर्डरर्स होते हैं, जो किलर्स होते हैं, वो करते क्या हैं? वो दूसरों को मारते रहते हैं, उनकी हत्याएं करते रहते हैं और इस सच से वो अनजान रहते हैं कि जैसा वो दूसरों के साथ कर रहे हैं एक दिन उनके साथ भी ऐसा ही होना है।
ये निश्चित है उनके साथ भी ऐसा ही होना है, लेकिन जो पापी हैं वो पाप को बढ़ाते रहते हैं और आगे बढ़ते रहते हैं और बुराइयों को फैलाते रहते हैं और ये सोचते नहीं है कि एक दिन उनके बुरे काम का नतीजा, परिणाम जो है वो भी बुरा होगा। तो उसी प्रकार से एक जो शिकारी चिड़िया होती है, यानी कि जो बाज होता है, वो छोटे मोटे पक्षियों का शिकार करता रहता है, वो उनको मार मार के खाता रहता है, लेकिन वो ये भूल जाता है कि एक दिन उसका भी शिकार निश्चित है। तो तभी तो यहां पर यह कहा गया है कि गोल गोल घूमते हुए जो एक फाल्कोन है यानी कि हॉक है, वो फाल्कोनर की आवाज को नहीं सुन पा रहा है। थिंग्स फॉल अपार्ट, और चीजें जो हैं बिल्कुल अलग तितर बितर स्कैटर्ड रूप में फैली हुई दिखाई पड़ रही हैं। The centre can not hold, एक केंद्र बिंदु में चीजों को नहीं रखा जा सकता। कहने का मतलब कोई भी स्थिर स्थिति नहीं है, सब कुछ तितर बितर है, चारों तरफ जो जीवन है वो अस्त व्यस्त है। और वो भौतिकवाद की तरफ यहां पर इशारा किया जा रहा है W.B YEATS के द्वारा कि जो लोग हैं वो भौतिकवाद की तरफ बढ़ रहे हैं और जीवन जो है वो बिल्कुल अस्त व्यस्त है। Mere anarchy is loosed upon the world. दोस्तों ये एनार्की हमें याद दिलाता है अलेक्जेंडर पोप की एक पोएम है the essay on man, जिसमें वो मानव की स्टेट बताते हैं कि मानव की स्टेट क्या है। मानव की स्टेट है इस्थमस की स्टेट, यानी कि स्टेट ऑफ डिसऑर्डर, डिसऑर्डर की स्टेट है, वो एक कंफ्यूजन की स्टेट है और ऐसी ही एक अराजकता इस संसार में छाई हुई है। W.B YEATS कहते हैं कि mere anarchy is loosed upon the world. इस पूरे के पूरे संसार में क्या छाई हुई है? अराजकता की स्थिति जो है पूरे संसार में फैली हुई है। The blood dimmed tide is loosed, और जो चारों तरफ जो रक्त है उसका प्रवाह हो रहा है। चारों तरफ क्या हो रहा है दोस्तों? जो रक्त है वो उसका प्रवाह हो रहा है। और दोस्तों इसके दूसरे अगर जो सिंबॉलिक रूप में हम जाएं तो सिंबॉलिक रूप में ये है कि जो भौतिकवाद है वो चारों तरफ उसने मनुष्य के माइंड पर कब्जा कर लिया है और उसको पूरी तरह से भर दिया है। भौतिकवाद के रूप में जो मानव है वो पूरी तरह से घिरा हुआ है। यहां पर यह बात कही गई है, the blood dimmed tide is loosed and everywhere the ceremony of innocence is drowned. और हर तरफ जो सेरेमनी ऑफ इनोसेंस है, अब सेरेमनी ऑफ इनोसेंस की बात करें तो इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? इनोसेंस मतलब जो इनोसेंट पीपल हैं, जो बेचारे सीधे साधे लोग हैं, जो सिंप्लिसिटी में बिलीव करते हैं, ऐसे लोगों की कोई बूझ नहीं है, कोई नहीं पूछता ऐसे लोगों को, बेचारे सीधे साधे लोगों को कोई भी नहीं पूछता। लेकिन कोई एक ऐसा व्यक्ति जो बुरी प्रवृत्ति का है उसको पूछने वाले बहुत मिल जाएंगे। तो यहां पर यही कहा गया है, जो बेचारे अच्छे लोग हैं उनकी, उनकी जो सेरेमनी है, उनका जो तौर तरीका है, उनका जो व्यवहार है, वो बिल्कुल डूब चुका है। डूबने का मतलब कि उनकी कोई संसार में उनकी कोई भी बूझ जरा सी भी नहीं है, उनका कोई रिगार्ड नहीं है। एक छोटा सा उदाहरण लीजिए, अगर जो आप ड्रिंक नहीं करते और आप किसी फंक्शन में जाते हैं आज के टाइम में, एट प्रेजेंट टाइम, तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर आपको कोई इज्जत नहीं मिलने वाली, क्योंकि जो शराबी लोग होते हैं, जो बूजी टाइप के लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, अपना एक दल बना लेते हैं और वो एक साथ एंजॉय करते हैं। और जो व्यक्ति ऐसा होता है, जो सिंप्लिसिटी वाला व्यक्ति होता है, जो इन चीजों से बिल्कुल दूर रहता है, उसको वो बेवकूफ बताते हैं। तो तभी तो W.B YEATS ने यहां पर भी कहा है, the ceremony of innocence is drown, drown, कि जो बेचारे सीधे साधे लोग हैं, उनका जो तौर तरीका है वो अब बिल्कुल नीचे चला गया है, वो डूब चुका है। The best lack all convictions, और जो अच्छे लोग हैं, जो अच्छे लोग हैं उनके अंदर दृढ़ इच्छा नहीं है, उनके अंदर will power नहीं है। जो अच्छे लोग हैं उनके अंदर क्या नहीं है, उनके अंदर will power वाली चीज नहीं है, उनके अंदर अपने कार्य को आगे बढ़ाने की जो एक दृढ़ इच्छा होनी चाहिए ना, उसमें कमी दिखाई पड़ती है। कहने का मतलब अच्छे लोग अपने आप को ज्यादा आगे नहीं पहुंचा पाते, अपनी बात को वो दूसरों तक नहीं पहुंचा पाते और अपनी अच्छाइयों को दूसरों तक नहीं पहुंचा पाते। While the worst are full of passionate intensity, और जबकि जो बुरे लोग हैं, जो बुरे कार्य करते हैं, वो अपनी भावनाओं से ओतप्रोत है और कहने का मतलब वो अपनी बुराइयों को आगे बढ़ाते चले जाते हैं। जो बेचारे अच्छे लोग होते हैं वो समाज में दबा दिए जाते हैं, और जबकि जो बुरे लोग होते हैं वो अपनी बुराइयों का प्रचार प्रसार करते हुए हमें नजर आते हैं और समाज को अपने जैसा करने में जरा भी देर नहीं लगाते हैं। ऐसे होते हैं बुरे लोग। दोस्तों, अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना, इसके साथ-साथ ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करना और कमेंट बॉक्स में रिप्लाई करके भी बताना कि आपको ये पोएम कैसी लगी या फिर मेरा पढ़ाना कैसा लगता है। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। और एक इंफॉर्मेशन मैं और देना चाहूंगा दोस्तों कि अगर आप हमारी जो लाइव क्लासेस हैं, LT GRADE का न्यू बैच हमारा चल रहा है, अगर जो आप उस बैच का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसमें एक स्पेशल स्कीम निकली हुई है पाँच हजार रुपये में, जिसमें आपको LT की पूरी लाइव क्लासेस मिलेंगी और इसके साथ साथ TGT का पूरा रिकॉर्डेड बैच आपको उसमें प्रोवाइड किया जाएगा। और इतना ही नहीं, जो TGT के नोट्स हैं हार्ड कॉपी में, वो भी आपके एड्रेस पर डिलीवर कराए जाएंगे। तो दोस्तों एक स्पेशल स्कीम है, आप इस स्कीम का हिस्सा बन सकते हैं, आप इस स्कीम को ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर किसी भी साथी को TGT या PGT के नोट्स का भी रिक्वायरमेंट है तो भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। यूपी TGT के वन लाइनर बहुत स्पेशल नोट्स हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको आप दो हज़ार रुपये में परचेस कर सकते हैं। और जो थर्टी फाइव हंड्रेड में आपको PGT के नोट्स मिल जाएंगे, one liner point to point notes हैं जो कि बहुत मेहनत से बनाए गए हैं। और ये मान के चलिए कि पूरा का पूरा निचोड़ है, उन नोट्स में। इस तरह से उनको बनाया गया है कि जो मल्टी सोर्सेज बुक्स हैं उनमें से सब कुछ लिया गया है और इसके अलावा जो पीछे के प्रीवियस एग्जाम्स में आया है आपका वो भी उसमें है, और इसके साथ साथ ऑल ओवर इंडिया अगर जो आपके जो कोर्स में राइटर्स हैं उनसे किसी भी एग्जाम में, टीचिंग से रिलेटेड एग्जाम में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन्हें भी ऐड किया गया है। तो कहने का मतलब 70 किताबें ना पढ़ के आप उन नोट्स को अगर जो तैयार कर लें मेरे इस कोर्स के साथ, तो मान के चलिए कि आपकी सफलता निश्चित है। बस थोड़ा सा आपको दृढ़ इच्छा के साथ पढ़ना है और जज्बे के साथ पढ़ना है दोस्तों। और दूसरी चीज कि इसको एंजॉय करना है, लिटरेचर को प्रेशर में नहीं पढ़ना है, क्योंकि प्रेशर में आप कभी तैयारी कर ही नहीं सकते। Now come to the point. तो हम बात कर रहे थे जो अच्छे लोग हैं उनके अंदर वही बात जो मैं अभी आपसे कह रहा था, दृढ़ इच्छा की कमी है। अच्छे लोग घबरा जाते हैं, लेकिन आपको घबराना नहीं है, आगे बढ़ना है और अपनी तैयारी भी उसी तरह से करनी है। The best lack all convictions while the worst are full of passionate intensity. जबकि जो बुरे लोग हैं वो पूरे के पूरे अपनी भावनाओं से ओतप्रोत रहते हैं। तो अब जब ऐसा हो रहा है तो निश्चित रूप से कुछ ना कुछ बदलाव तो होना निश्चित है। Surely some revolution is at hand. तो निश्चित रूप से क्या होगा? निश्चित रूप से एक क्रांति आने वाली है, एक बदलाव आने वाला है। Surely the second coming is at hand. और निश्चित रूप से क्या आने वाली है? SECOND COMING आने वाली है, यानी कि the next incarnation of God. भगवान का जो अवतार है, जो आने वाला अवतार है भगवान का, वो आने वाला है। भगवान अब अवतार लेंगे और वो किस लिए लेंगे? इन बुराइयों का अंत करने के लिए, बुरे लोगों को खत्म करने के लिए, इस दुनिया से बुराई को मिटाने के लिए भगवान का जो अवतार है वो निश्चित रूप से होकर रहेगा। भगवान इस पृथ्वी पर आएंगे और बुराइयों का अंत करेंगे। अब आगे देखिए, the second coming hardly are those words out. जब हम SECOND COMING की बात करते हैं तो SECOND COMING में हमें उन शब्दों को याद आता है। When a vast image out of spirituous mundi troubles my sight. जब हम SECOND COMING की बात करते हैं तो W.B YEATS ये कहते हैं दोस्तों, ये W.B YEATS का फिलोसॉफिकल आइडिया है, इमेजिनेशन है, जहां पर वो स्पिरिचुअस मुंडी की बात करते हैं। अब ये स्पिरिचुअस मुंडी है क्या, इसको भी समझना बहुत जरूरी है। तो उस समय उनके सामने एक इमेज आ जाती है किस चीज की, स्पिरिचुअस मुंडी की। अब दोस्तों इसको एक काम कीजिए, इसको मैं आसान से ट्रिकी रूप में आपको तोड़कर समझाता हूं। वैसे आपको समझ में नहीं आए तो एक ट्रिक्स मेथड से, एक, जैसे एक फनी मेथड होता है, उससे समझने की कोशिश कीजिए। स्पिरिट, स्पिरिचुअस को हमने तोड़ा स्पिरिट से, और ये जो स्पिरिट है इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है आत्मा।
स्पिरिट का मतलब क्या होता है? आत्मा होता है। और मुंडी को आप तोड़ लीजिए, जो हिंदी में मंडी होती है उससे तोड़ लीजिए, यू नो मंडी। और मंडी जो है, मंडी आप जानते हैं मंडी में क्या मिलता है? मंडी में सब्जियां मिलती हैं, मंडी में फल मिलते हैं, तो कुल मिलाकर चीजों का भंडार होता है मंडी में। अब एक ऐसी जगह जहां पर आत्माओं का क्या हो, भंडार हो, जहां पर आत्माएं मिलती हो, बहुत सारी आत्माओं की मंडी हो, क्या वास्तव में यह पॉसिबल है? क्या रियल में हम इस चीज की को मान सकते हैं? नहीं ना। तो केवल कल्पनाओं में सोचा जा सकता है। तो ऐसा स्थान भी कहां होगा? कल्पनाओं में होगा। तो मीनिंग भी आपका निकल गया, बहुत आसानी से मीनिंग निकला। स्पिरिचुअस मंडी का मतलब स्टोर हाउस ऑफ इमेजिनेशन, यानी कि कल्पनाओं का संग्रहालय। स्पिरिचुअस मंडी का मतलब क्या हुआ? कल्पनाओं का संग्रहालय हो गया स्पिरिचुअस मंडी का मतलब। तो जब भी वो इसके बारे में सोचते हैं, SECOND COMING के बारे में सोचते हैं, तो उनके सामने स्पिरिचुअस मंडी, स्पिरिचुअस मंडी का जो एक विजन है वो उनके सामने आ जाता है। कहने का मतलब जो कल्पना का संग्रहालय है वो उनके सामने आ जाता है। ट्रबल्स माई साइट, और उस समय वो जो चीज है वो मुझे अंदर से परेशान करती है। मैं थोड़ा सा परेशान हो जाता हूं अंदर से। क्यों? क्योंकि ये दर-, दृश्य बड़ा भयानक दृश्य है, ये बड़ा अद्भुत दृश्य है। Somewhere in sands of the desert, कहीं दूर रेगिस्तान में, बिल्कुल रेगिस्तान वाले इलाके में, a shape with lion body and the head of a man. उसकी शेप कैसी होगी? लॉयन बॉडी होगी and the head of a man, और जो उसका जो सिर होगा वो किसका होगा? आदमी का होगा। तो इस रूप में भगवान का अवतार होगा दोस्तों। जैसे कि मैंने आपको थंबनेल पे भी दिखाया, एक बार फिर से दिखा देता हूं, आप देखिए इस इमेज में कैसा होगा। द शेप वह है लॉयन की बॉडी होगी और जो हेड होगा वो किसका? वो मैन का होगा। इस रूप में भगवान का अवतार होना है, जो कि बिल्कुल साफ W.B YEATS ने कहा है, troubles my sight to somewhere in sands of the desert, a shape with lion body and the head of a man. तो शेप ऐसी होगी लॉयन बॉडी को लेकर और हेड मैन का होगा। इस रूप में भगवान का अवतार होगा, इस रूप में भगवान पृथ्वी पर आएंगे। और यहां पर किस गॉड की बात की गई दोस्तों? क्रिश्चियन, क्रिश्चियनिटी को रिप्रेजेंट करती है पोएम, तो क्रिश्चियन रिलीजन की बात की गई है और क्रिश्चियन गॉड जीसस क्राइस्ट की बात की गई है कि जीसस का जन्म फिर से होना है, लेकिन इस बार अलग रूप में जीसस का जन्म होगा। वो जो उनका शरीर है वो शेर का और सिर उनके मानव के रूप में आएंगे। तो इस प्रकार से भगवान का अवतार निश्चित है। A shape with a lion body and the head of a man, a gaze blank and pitiless as the sun. और वो कैसे होंगे?
बिल्कुल एक गेज ब्लैंक यानी कि एक भयानक वाला उनका लुक होगा। और इसके साथ साथ as pitiless as the sun and pitiless as the sun, जैसे सूरज होता है ना, जब वो अपने पूरे आवेश पर आता है, चमकने पर आता है, वो चमकता रहता है और वो किसी की नहीं सुनता, फिर उसी तरह से, उसी तरह से एक निर्दयी रूप भगवान भी धारण कर लेंगे। फिर चाहे इंसान कितना ही क्यों ना गिड़गिड़ाए उनके सामने, लेकिन उस समय भगवान नहीं सुनेंगे। और उस समय जो पापी हैं, जो बुरे लोग हैं, उनका अंत निश्चित है, उनकी मृत्यु निश्चित है। और किसके हाथों? भगवान के हाथों उनकी मृत्यु निश्चित है। तो जो बुरे लोग हैं उनका तो समय भैया आ गया, ये मान के चलो, क्योंकि भगवान जब अवतार लेंगे तो सबको नष्ट कर देंगे, बुरे लोगों को नहीं छोड़ेंगे। और अब हम सोचें कि बुरा कौन नहीं है, तो हम देखते तो अधिकतर सभी बुरे हैं। केवल चोजन सीड्स की बात हम कर सकते हैं। चोजन सीड्स मतलब सेलेक्टेड पीपल, कुछ ही चुनिंदा लोग होंगे जो भगवान की बिल्कुल पूरी तरह से पीनेंस में रहते होंगे, पूरी तरह से भगवान को फॉलो करते होंगे और फिलोसॉफिकल ट्रुथ पर वो आधारित होंगे। तो दोस्तों ऐसे व्यक्ति ना के बराबर मिलेंगे, वही चुनिंदा जो लोग हैं वो बचेंगे, बाकी सब कुछ तहस नहस हो जाएगा, सब कुछ नष्ट हो जाएगा। और क्या होना है? Is moving its slow thighs while all about it reel shadows of the indignant desert birds. और उस समय ये जो आकृति जिसके बारे में जो कवि कह रहे हैं कि शेप कैसी होगी, लॉयन का शरीर और हेड मैन का होगा, वो जो भगवान का अवतार है वो आगे की तरफ बढ़ रहा है, वो अपनी थाइस को आगे की तरफ बढ़ रहा, बढ़ा रहा है। और जब वो आगे की तरफ बढ़ रहा है तो उस समय कुछ क्रोधित जो रेगिस्तानी पक्षी हैं उनको देखा जा सकता है। अब ये इंडिग्नेंट डेजर्ट बर्ड्स कौन थे? इंडिग्नेंट मतलब एंग्री, जो बहुत एंग्री लुक में हैं, और डेजर्ट बर्ड्स यानी कि चील, कौवे, गिद्ध वगैरह उनके लिए कहा गया है जो मृतक शरीरों को खाते हैं, जो मांस को खाते हैं। तो ऐसे जो पक्षी हैं उनका झुंड जो है मंडराना चालू हो गया है, क्योंकि अब भगवान का वो जो अवतार है, वो जो भयानक अवतार है, वो आगे की तरफ बढ़ रहा है। तो जब वो आगे की तरफ बढ़ रहा है तो उनका जो डेजर्ट बर्ड्स हैं वो भी एक साथ इकट्ठे हो चुके हैं। द डार्कनेस ड्रॉप्स अगेन, और जो अंधकार है वो छा चुका है। But now I only know that 20 centuries of stony sleep were vexed to nightmare by a rocking cradle. मैं ये देखता हूं कि जो 20वीं शताब्दी थी वो हमने एक टेरिफाइंग ड्रीम के रूप में हमने वो आगे निकाल दी। लेकिन हमने ये जो टाइम है, ये जो समय है, यूं ही निकाल दिया, हमने कुछ अच्छा कार्य नहीं किया, हम भौतिकवाद की तरफ मुड़ गए और हमने इसको बहुत आसानी से भौतिकवाद के पीछे भागते भागते, बुराइयों के पीछे भागते भागते यूं ही निकाल दिया। तो अब तो अंत निश्चित है। And what rough beast its hour comes round at last, और कितना भद्दा सा वो देखने वाला वो जानवर रूपी शरीर है। Its hour come round at last, अब समय आ चुका है और वो आगे की तरफ बढ़ रहा है। Slouches towards Bethlehem to be born, और वो अपने कदमों को आगे की तरफ बढ़ा रहा है। और कहां जन्म लेने के लिए? बेथलेहम में जन्म लेने के लिए दोस्तों, उसी स्थान पर, जीसस के स्थान पर। तो वहां पर जन्म होगा, किसका होगा? यहां पर जीसस का फिर से इनकारनेशन होगा, और किस रूप में होगा वो मैंने आपको बताया ही कि उसका जो श-, जो सिर होगा वो आदमी का होगा, और जो शरीर होगा वो शेर का होगा, और सारे जो बुरे लोग हैं उनका अंत करने के लिए प्रभु का ये अवतार होना निश्चित है। तो दोस्तों ये कहा गया W.B YEATS के द्वारा, और ये पोएम थी जो the second coming explained by doctor Sachin Goswami. उम्मीद है कि आपको समझ में आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये पोएम समझ में आई हो और आप हमारे जो हमारी लाइव क्लासेस हैं उनका भी हिस्सा बनना चाहते हैं, LT GRADE का इस समय फ्रेश बैच चल रहा है, लाइव क्लासेस हैं, और उसके साथ आपको free of cost TGT English की रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिल रही हैं, प्लस नोट्स भी मिल रहे हैं। तो मैं कहता हूं इससे बेस्ट स्कीम कुछ नहीं हो सकती। तो आप जल्दी से इस स्कीम को ज्वाइन कीजिए, जिसकी फी केवल पांच हजार रुपये है। इस पांच हजार रुपये में आपको LT GRADE ENGLISH की क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लासेस, प्लस TGT की रिकॉर्डेड कंप्लीट बैच मिलेगा, और इसके साथ साथ TGT के जो आपकी हार्ड कॉपी के नोट्स हैं वो भी आपको आपके एड्रेस पर सेंड किए जाएंगे। तो दोस्तों देर ना करिए, जल्दी से जुड़ जाइए। और अगर जो आप सेपरेट नोट्स चाहते हैं TGT या PGT ENGLISH के, तो वो भी आप मुझसे परचेज कर सकते हैं। उम्मीद है कि क्लास आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें, और ज्यादा से ज्यादा जो भी आपके एजुकेशनल ग्रुप्स हैं उसमें भी इसको शेयर कीजिए, ताकि ये वीडियो भी और जो स्कीम मैंने बताई है वो भी सभी लोगों को पता चल सके और वो उसका फायदा उठा सके। क्योंकि अभी टाइम है दोस्तों, अभी वैकेंसीज आने में भी टाइम है, तो अभी से आप लग जाएंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। क्योंकि अगर जो आप सोचें कि जब नोटिफिकेशन आएगा तब हम बैच ज्वाइन करेंगे, तब पढ़ाई करेंगे, तो मैं कहता हूं 20-25 दिन पहले या फिर एक या डेढ़ महीने पहले भी पढ़ाई नहीं हो पाती है। उसके लिए आपको पहले से ही लगना होता है, और जो लगनशील व्यक्ति होता है वो हमेशा सफल भी होता है। तो आप भी पूरी तरह से मेहनत में लग जाइए और दोस्तों एक इंटरेस्ट के साथ पढ़िए। जिस तरह से आपने देखा होगा कि मैं एक इंटरेस्ट के साथ पढ़ाता हूं, एंजॉयमेंट के साथ पढ़ाता हूं, उसी तरह से आपको इसको एंजॉय करना चाहिए। Literature is meant to be enjoyment. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही हम रखते हैं। Thank you very much, yours doctor Sachin Goswami.